राधिक्रिश्न दोस्तों प्यार आपको समझाने लगेगा हमारे प्रभू ठाकुर जी इतने कृपालू है कि वो वैसे ही बरस्त है वो हमें प्यार ऐसा देख की नहीं करते ही कि वो बहुत भजनानंदी है बहुत जितेंद्रिय है नहीं विशेश प्यार तो शर्नागतियों को ही मिलता है जो शर्नागति में एकदम कच्चा है जिसकी शर्नागति में एक ही लक्षन है उसको विशेश प्यार मिलता है पर वो उसे समझ नहीं पाता विकारों के कारण या अनुभव ना होने के कारण वो विचलीद हो जाता है परन्तु जिस दिन अनुभव होगा उस दिन बात रिदय से निकलेगी कि प्रभो के प्यार जैसा प्यार ना कभी देखा है और ना कभी सुना है बस हमें ये समझ पाना ही बहुत बड़ी बात है और ये समझ इसलिए नहीं पाते क्योंकि हमें लगता है कि हम अभी कुछ कर सकते है हम अभी कुछ है तो ये अहम की भावना प्यार में बाधा लाती है लाडली का प्यार तो मानो जैसे आपका जीता जागता रिदय, द्रवीत हो जाए इतना प्यार देख कि आपके शरीर से रिदय ही निकल जाए लाडली के प्यार के लिए ना कोई कच्चा है ना कोई बच्चा है केवल कह दिया कि मैं आपका हूँ तो उनके उदारता और कृपालुता का अंदाज लगाना भी नामुम्किन है इतनी उदारता हम कभी समझ ही नहीं पाएंगे प्रभु स्वयम कहते है कि मैं मेरे शर्णागतों के पापों का जिनमेदार स्वयम हूँ देखिए इतनी उदारता प्रभु की है इतना प्यार वो शर्णागतों से करते है प्राया ये कहां गया है कि जो करोगे वो ही भोगना पड़ता है परंतु आचार्य गुरुदेव कहते है कि शर्णागतों के लिए ये बात आती भी नहीं है जिस दिन उसने दिक्षा ले ली उसी समय कर्मों की पाटी कोरी हो जाती है तब उसका नया जन्म इसलिए शर्णागतों के लिए कोई भुकतान नहीं होता ऐसा आचार्य गुरुदेव के रहे है तो अपने लोग उन्ही का उच्छिष्ट पाते है जहां श्री विग्रह और नामरुप के स्वरुप में सेवा विराजित है वही से हमें उच्छिष्ट अता प्राप्त होती है हम उनकी जूटन खाए उन्ही को देखकर जिये उन्ही के आश्रित रहे पर क्रिपा तो उसी दिन से शुरू हो गई थी जिस दिन से आप शर्रागत हो और अब ये रुकने वाली क्रिपा नहीं है जैसे हमें लगता है कि पहले तो बहुत नाम जब भजन हो पाता था पर अब नहीं हो पा रहा है तो ये ऐसा आपको लगता है ये आपकी सोच है आपको लगने ना लगने से क्रिपा थोड़ी रुकेगी कृपा वो धारा नहीं है जो आपके गुण के द्वारा प्रभाइत हो और अउगुन के द्वारा रुक जाए वो तो एक ना एक दिन आपको डुबो ही देगी प्रभू आपसे इतना प्यार करते है कि आप में इतने विकार होने के बावजुद आप अभी भी भगवत मार्ग में टिके होए है तो ये प्यार नहीं तो और क्या है किरपा ऐसी बाड़ है जो सब माया के बांध को तोड़के बहेगी देख लेना माया विकार अग्यानता ये सब बांध तूट जाएंगे जैसे पारस्मनी सोने को लोहा बनाती है ठीक वैसे ही श्रीजी की शरणागती श्रीजी के सानिध्य को प्रदान करा देती है किशोरी मात मानम कमिश्य कुमारी नुकुले अर्थात केवल किशोरी शरणागती के क्रिपा से ही हमें किशोरी का सानिध्य प्रप्त होता है कृपा का परीचय पाना थोड़ा कठीन होता है अहंकार की वज़े से परन्तु अगर आप ये समझ जाए कि मुझ नीच और अधम को ऐसा प्यार मिला फिर चाहे आप जहां हो जैसा हो उसके रिदय में श्रीजी के प्यार की उबाल आ जाती है इसलिए कृपा का परीचय प्राप्त करने के लिए और श्रीजी के प्यार को समझने के लिए अहंकार रहित होना ही पड़ेगा जैसे हमें कोई प्यार किया तो हमें लगता है कि मैं रूपवान हूँ मैं कुणवान हूँ, मैं ही ग्यानी हूँ, किसी के कारण लोग मुझे प्यार करते है इस स्थिती में आपकी बिल्कुल अधोगती होगी और क्रिपा का अनुभव बिल्कुल नहीं होगा इसलिए अहंकार रहीत हो जाए श्री जी बहुत क्रिपालु है उनके केवल कृपा का ही आवगान करे शुभम भवतू कल्यान मस्तू बक्ती का प्रसार करने है तो इस चैनल को अपने मेत्र और परिवार संग शेयर जरूर करे और बक्ती दुरूर करने है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले राधे राधे